जी सर नमस्ते सर।
हाँ, बोलिए। हाँ, नमस्ते। हाँ, बोलिए।
जी सर वो चर्चा चल रही थी अभी हिंदू पे और सर उस पे एक मैडम थी वो बता रही थी। जी तो सर एक्चुअली क्या है कि <clears throat> ये इतना फैला हुआ है कि जो अभी बड़े बड़े पद पे जो बैठे ना डीएम एसडीएम, ये भी हाथों में लाल डोरा बांध के माथे पे तिलक लगा के और दिन भर सर ये प्रशासन देखते हैं, मगर जब मीटिंग में आते हैं तो टी, टीका और ये ला के आते हैं।
हम्म हम्म।
जी सर।
हम्म हम्म।
तो ये सर बहुत फैला हुआ है सर, पढ़े लिखे लोग भी जो हैं।
बिल्कुल सही कहा आपने। हाँ, वो उनको पता है ना कि अपना धंधा चलाना है। उनको ये बात पता है कि धंधा चलाना है, इसीलिए वो ऐसा करते हैं। इन द क्यू आप
तो सर इस पे कैसे सर ये मतलब समाज से जाएगा जब इतने बड़े बड़े पद पे होके लोग, और डॉक्टर है सर, डॉक्टर के वहां भी मंदिर बना हुआ है, वो भी हाथ वो भी हनुमान की मूर्ति रखा हुआ है पीछे और वो इलाज कर रहा है, दवाइयां दे रहा है। तो सर इनके अंदर एक डर है, तो ये डर के कारण सर ये जो है पढ़े लिखे लोग भी नहीं समझ पा रहे हैं ये सब चीजें। तो ये डर कैसे जाएगा सर इनके लोगों के अंदर से?
देखें, पब्लिक के अंदर से डर जो है, इन्होंने डर दिखाया है इस्लाम का ना, मुस्लिम का इन्होंने डर दिखाया है। लेकिन सच्चाई तो ये है कि इन इनका असली डर जो है वो बुद्ध से है।
हम्म,
एक पैटर्न चल गया है, आप जरा गौर कीजिएगा कि अभी आज से 20 साल पहले की बात है, 20-25 साल पहले तक जब भी किसी भक्त से आप ये बात कहते थे कि भाई देखो ये चीज गलत हो रहा है, तो तुरंत वो पता है क्या कहता था कि पाकिस्तान का नाम लेगा तुरंत ही, और नहीं तो फिर नाम लेता था कि तुम लोग देशद्रोही हो, तुम लोग गद्दार हो। ये पूरा एक ट्रेंड चलाया गया है पिछले 20-25 साल से, तुरंत ही एंटी हिंदू हो, एंटी नेशनल हो, ये पूरा एक ट्रेंड चलाया गया।
जी जी।
लेकिन आज की डेट में पिछले 2-4 सालों से आपने ट्रेंड ये बदला है। अब ये क्या कह रहे हैं कि जैसे आप इनसे बात करोगे कि भाई ये चीज़ ये गड़बड़ है वो है, तो कहेंगे कि तुम बुद्धिस्ट हो, तुम जो है अंबेडकरवादी हो, तुम लोग ये हो, तुम लोग वो हो, और बुद्ध में क्या ये खराबी नहीं है, बुद्धिज्म में नहीं खराबी है। अब ये इनको आ गया है, इन्होंने पाकिस्तान और जो हिंदू मुसलमान था उसको थोड़ा सा शिफ्ट कर दिया है किधर को, तो बुद्ध और बुद्धिज्म पे। इनको अब पता चल गया है कि इनकी जो, जो आज तक ये फैला, इनको हमेशा एक मसाला चाहिए ताकि ये बाकी के लोगों को उसमें बुझाए रखें। अब इनको पता चल गया है कि इनका जो असली जो चीज था भारत का इतिहास वो सामने आ रहा है, तो अब ये टारगेट पर आ गए हैं बुद्ध और बुद्धिज्म को। ये चीज है। आपने देखा होगा कि यहाँ पे जितने आते हैं ब्राह्मणवादी तो वो बार बार बुद्ध बुद्ध करने लगेंगे, हर चीज में बुद्ध। सोशल मीडिया में आपने देखा होगा कि जब इनकी पोल खुलती है तो तुरंत बुद्ध की किताब उठाते हैं, अपने बाबूजी तुरंत याद आते हैं कि अच्छा वहां से हमने चोरी किया था तो क्या पता उसमें भी कहीं ऐसा तो नहीं है।
तुरंत इनको याद आता है बाबूजी की उसी में से तो हमने नकल मारी थी।
जी।
तो ये एक ट्रेंड है, मतलब आप ये बताइए अगर किसी में गलती निकाल दी गई या गलती उसमें है तो वो चीज आपको आ रही है तो आप उसके डिफेंड में कुछ कहेंगे तो वहां पे ये तुरंत किसको याद कर रहे हैं, बुद्ध को याद कर रहे हैं। ये ट्रेंड आपने देखा होगा। इससे ये पता चल रहा है कि अब इनको भी इस बात का एहसास हो गया है कि भारत का असली इतिहास अब सामने आ रहा है और जिसको ये छुपा रहे थे कि ये हमारा असली शत्रु है, अब ये उसको भी टारगेट करना शुरू कर दिए हैं।
जी सर।
इनको पता चल गया है कि असली इनका दुश्मन बुद्ध ही है, मुस्लिम तो सिर्फ ये दिखावे के लिए रखा गया था।
जी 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 सर। सर मैंने तो काफी समय जो आपका जो वीडियो ना, मतलब जैसे आपका स्ट्रीम का जो नोटिफिकेशन आता है कि आज इस बात पर चर्चा होने वाली है, तो मैं मोस्टली ना ब्राह्मणों को और जो अपर कास्ट के जो मेरे साथ पढ़ते थे, तो मैं उन्हीं को फॉरवर्ड करता हूँ कि भाई आज इस पे चर्चा होने वाली है और आप आइए और देखें आपका क्या विचार है। तो सर वो कोई भी मतलब नहीं आता, कोई मतलब बात ही नहीं करना चाहता, वो नेगलेक्ट कर देते हैं उस मैसेज को या कुछ और मैसेज उसमें डाल देते हैं ताकि वो मैसेज जो है दिखाई ना दे स्क्रीन पे ग्रुप में। तो इस तरीके से चल करते हैं। तो इससे लगता है कि सर इनको पता सब चीज है और ये जानबूझ के ये नए नए मुद्दे लेके जो है हिंदू मुस्लिम करके और पाकिस्तान और ये करके ये हटाते हैं। ये बुद्धिज्म का <clears throat> जो मेन कल्चर है उसको जो छुपाते हैं सर। इनको पता सब कुछ है सर, कॉपी कहाँ से हुआ है, ये कैसे हुआ है इनका ब्राह्मणिज्म कल्चर, तो ये इनको सब पता है सर। जी जी।
हम्म हम्म ये बिल्कुल बिल्कुल सही कहा है आपने।
कतराते हैं सर ये ये कतराते हैं सर, ये डिबेट करने से कतराते हैं।
ये
इन्हें पता है कि अ, ये जो बोल रहे हैं जो सर ये सही बात बोल रहे हैं और इनको सब पता है, तो इसलिए सर ये कतराते हैं, आते नहीं है सामने। ये है सर, इसीलिए सर कोई डिबेट ही देखिए सर कोई आता नहीं है, कोई बच्चे बच्चे ही आते हैं यहाँ पे।
तो जो झूठ की
और जबकि मैंने जो खुद फॉरवर्ड कर रही है आपके वीडियो, जो दिन भर ब्राह्मणिज्म का प्रचार करते रहते हैं, उनको खुद फॉरवर्ड किया है मैंने ये, मगर they have not courage to.
हम्म हम्म तो इन, जब इन इनको इनको पता चल गया है ना अब कि इनके पास तो कोई सच्चाई थी नहीं। अभी तक इन्होंने अपने तो किताबों में लिखा था कि भाई ब्राह्मण का वाक्य ही शास्त्र है।
जी
सबूत को तो इन्होंने सोचा ही नहीं था कि सबूत भी देने की जरूरत पड़ेगी।
जी सर।
अनपढ़ रख दो सामने वाले को, अनपढ़ रह जाएगा तो सवाल भी नहीं पूछेगा। अब मुंह हमने खोल दिया, शब्द का पोड़ दिया, वही प्रमाण है, वही शास्त्र है। अब तो प्रश्न पूछेगा ना, तो जवाब में तो ये फंस जाएंगे, तो इसलिए नहीं आ रहे हैं। कारण यह है कि इनके पास जवाब नहीं है या इनका झूठ जो है वो सार्वजनिक हो चुका है।
जी
जिसके पास जवाब रहता है वो जरूर आता है डिबेट डिस्कशन करने के लिए। ये नहीं आ रहे हैं यानी कि ये इस चीज को स्वीकार कर रहे हैं कि इनका पूरा धर्म ही झूठ पर आधारित खड़ा है और ये जो है पूरे झूठे लोग हैं, झूठ परोसते आए हैं और झूठ खुल गया है। तो झूठ को, झूठ का कोई डिफेंड नहीं होता है। झूठ को आप कितना भी डिफेंड करने की कोशिश करेंगे वो सामने आ जाएगा, इसीलिए ये नहीं आते हैं।
ये चीज है।
जी सर।
ठीक है, इन द क्यू।
सर एक बात और पूछ- नहीं सर सर जी एक बात और पूछनी सर।
अच्छा बोलना है, बोलिए बोलिए।
जी सर। सर ये आपने बताया था ये Buddha एंड his धर्मा धम्मा, ये किताब बाबा साहेब अंबेडकर की। सर इसमें मैं पढ़ रहा था तो सब इसमें सर ये ब्राह्मण क्षत्रिय सब यूज हुआ है, तो सर ये बड़ा कंफ्यूज हुआ इसमें कैसे सर ये मेंशन है सब चीजें।
वो इसलिए यूज हुआ है ना कि बाबा साहब जब,
सिद्धार्थ मतलब सिद्धार्थ गौ- जी सर। जी सर बताइए सर। जी।
हाँ वो बाबा साहब जब किताब लिख रहे थे ना, तो उन्होंने उन्हीं किताबों का, उनके समय में जो किताबें कंपाइल हुई थी उसका उन्होंने सहारा लिया था।
जी सर।
बाबा साहब के समय में भारत में कोई बुद्धिस्ट तो था नहीं, कुछ ब्राह्मण थे जो बुद्धिस्ट बन के बैठ गए थे ताकि पाली का ट्रांसलेशन कर सकें और उसको हिंदी में लिख सकें।
जी। जी।
उधर केदारनाथ पांडे बन गया था बुद्धिस्ट, जो वो दिखाना चाहता था कि हम देखो तुम्हारा किताब वो कर रहे हैं, ट्रांसलेट कर रहे हैं। तो इनको उसमें डालनी थी, तो इन लोगों को संस्कृत आती थी, पाली थोड़े आती थी। तो इन्होंने अपने ब्राह्मण धर्म के अनुसार ये मान के कि वेद पुराना है, अब बुद्ध बाद में आए हैं, अब ब्राह्मणों को वो किए थे। आई इन सबने ठहराया कि जो ब्राह्मण बाहर से आए हैं, उसने तो वोल्गा टू गंगा लिख दी केदारनाथ पांडे ने। तो इन सबका इन्होंने ये दिखाया कि सब हम लोग बुद्ध से पहले के थे। ये स्थापित करने के लिए ये सब ब्राह्मण धर्म से बुद्ध मार्ग में आ गए, बुद्धिस्ट बन गए।
जी सर। जी सर।
इन्होंने किताब लिखा, तो बाबा साहब के सामने जो किताबें पढ़ी थी उसके आधार पर बाबा साहब ने लिखा। बाबा साहब ने कोई गलत थोड़े किया। तो उन्होंने बिल्कुल चीज लिखा।
जी सर। जी सर।
लेकिन आज अब समय आ गया है कि सब लोग जो हैं उस चीज को वो कर रहे हैं, अब एक्सेप्ट करने लगे हैं, जो साइंटिफिक अप्रोच आ रही है उस चीज को अब एक्सेप्ट करने लगे हैं। अच्छा, बाबा साहब ने इतना चीज होने के बाद भी जो अपनी किताब लिखी उसमें देखें कितनी साइंटिफिक ढंग से लिखी है कि आप उसमें अंधविश्वास, सुपरस्टिशंस कुछ नहीं निकाल सकते।
जी सर। जी सर नहीं पढ़ रहा हूँ सर मैं।
हाँ, उसके बावजूद भी इत, मतलब ब्राह्मण ने इतनी गंदगी परोसी, उसके बावजूद भी उन्होंने कितना अच्छा फिल्टर करके किताब लिखा है, बहुत खूबसूरत किताब लिखा।
एक बात। जी।
जी बताइए।
सर एक चीज और पूछनी थी सर, तो फिर आप कौन सी सर बुक जो है रेफर करी जाए जानने के लिए अपने, मतलब जो फिलोसफी है एंशियंट इंडिया की, बुद्धिज्म को अगर हम फॉलो करें या उसके बारे में जानना चाहें तो कौन सी बुक फॉलो करें सर अभी?
देखें, जितने भी लेखक हैं भारत में, उन सब ने एक एक गड़बड़ी कर रखी है। जो इन्होंने ट्रेड एक चला दिया ना, आर्यन माइग्रेशन का, आर्यन इन्वेंशन को हटा के आर्यन माइग्रेशन का इन्होंने जो एक ट्रेड चला दिया, तो उस आर्यन माइग्रेशन हुआ कि नहीं हुआ ये एक अलग मुद्दा है, लेकिन इसके नाम पे इन लोगों ने ये स्थापित करने की कोशिश की कि संस्कृत 3500 साल पहले थी और वेद भी 3500 साल पहले था।
समझ रहे हैं?
जी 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 सर। जी सर, नहीं ये तो सर ये दिव्या करती अपनी क्लास में पढ़ाते हैं।
इस तो आप जैसे आज, हाँ तो वो इसीलिए पढ़ाते हैं ना, वो ब्राह्मण है तो क्या करेंगे, खुद ब्राह्मण है तो क्या करेंगे, वो क्रॉस थोड़े करेंगे।
जी। वो भी ऐसे ही बताते हैं। जी सर।
बच्चों को यूपीएससी निकलवाना है तो जो ब्राह्मण जो चीज पढ़वाएगा, जो उसको कॉपी चेक करना है, जो कॉपी चेक करने वाला है वो उसी पर आंसर देगा, तो वही चीज पढ़ाएंगे। ये लोग वही करते हैं। ये लोगों ने कभी वो थोड़े किया है कि भाई नई चीजें आ गई हैं तो हम लोग आपको ज्ञापन दे रहे हैं, हम सारे प्रोफेसर इस बात को मानते हैं कि भाई ये चीज गलत है, इसको सुधार किया जाए।
जी सर।
ये लोग अपने तरफ से कुछ नहीं देंगे। ऊपर से ऑर्डर आ गया, ऊपर का दस ब्राह्मण जो है बीस, आज तक एनसीईआरटी का जितने भी हेड बने हैं, जो इसमें भी चेयरमैन बने हैं, सबके सब ब्राह्मण रहे हैं, वही चीज पढ़ा रहा है जो उसका सेट है।
जी
तो इनको इन ये अपने को विदेशी तक ठहरवा लिए इस, लेकिन उनको खुशी किस बात की थी कि हम बुद्ध से पहले चले जाएं।
जी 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 सर।
समझ रहे हैं भाई? आप ये बताइए कि जब जब तुगलक आया, जब मुगल आया, जब अंग्रेज आए, तो इन सबसे ये लोग कहें कि हम विदेशी हैं। ये लोग सम्राट अशोक से क्यों नहीं कहें कि हम विदेशी हैं? इन्होंने हर्षवर्धन से क्यों नहीं कहा? इन्होंने गुप्त काल से क्यों नहीं कहा? इन्होंने शकों से, कुषाणों से, हूणों से क्यों नहीं कहा कि हम विदेशी हैं?
जब थे ही नहीं सर ये।
बताइए हमें। हाँ, इन्होंने अपनी किताबों में क्यों नहीं लिखा कि हम विदेशी हैं, हम बाहर से आए हुए हैं?
जी
एक भी किताब में नहीं लिखा, लेकिन अंग्रेजों से इन्होंने खुल के कहा। और तब के इनके सारे लेखक ने अपने लिखा कि हम विदेशी हैं, बाहर से आए हैं। सावरकर ने भी लिखा कि हम विदेशी बाहर से आए हैं। ईरान में जो यज्ञ हवन हुआ करता है, हमारे पूर्वज यज्ञ हवन किया करते थे, हम लोग वहीं से आए हैं। इन्होंने इनके जो सारे के सारे लोग लिखे हैं।
जी
तो इसका ये मतलब है कि इन्हों इनको इस बात की खुशी थी कि हम बुद्ध से पहले साबित हो जाएं। इस ट्रेंड को समझिए। इन्होंने वैदिक और वैदिक जो संस्कृत और ऋग्वेद को जो जानबूझकर इन्होंने वहां स्थापित करने की कोशिश की, इसके पीछे का कारण ही यही था कि ये अपने को वहां पे स्थापित करना चाहते थे। तो अब जो वो वही गलत चीज पढ़ाएंगे ये, इससे इनका स्वार्थ सिद्ध हो रहा है ना।
जी
पब्लिक उस पर नहीं आई है कि तुम तो विदेशी हो। अभी तो ये मुसलमान के खिलाफ लोगों को खड़े किए हुए हैं कि विदेशी है, विदेशी है, बाहर से आया है। लोग इसके पीछे खड़े हो जाएंगे कि तू विदेशी है।
जी जी जी।
हाँ, तो इसलिए ये लोग ऐसा कर रहे हैं।
नहीं सर ये वाला जो अभी जो, जी सर, नहीं सर ये वाला जो अभी कल्चर, ये अभी जो अ, जो बाईस प्रतिज्ञाएं जो ली है ना, ये एकदम सटीक निशाना है सर।
हम्म हम्म।
इस पे बहुत ही मतलब व्यापक जो है परिवर्तन देखने को मिल रहा है। सब तिलमिला गए हैं और ये देख रहे हैं अब इसका कैसे तोड़ निकाला जाए। जी, अब ये जो हिंदू मुसलमान का जो कार्ड था, अब देखिए धीरे धीरे सर शिफ्ट हो गया हिंदू बुद्धिज्म, हिंदू हिंदुइज्म पे होता जा रहा है सर ये।
इन नहीं नहीं, निशाना हमेशा से था, वो पर्दा हट गया।
जी जी सर, जी सर, एग्जैक्टली।
समझ रहे हैं?
जी सर।
वो पर्दा, निशाना तो हमेशा ही इनके, आज तक ये कोई बता दे कि इन्होंने किसी मुस्लिम को घोड़ी चढ़ने पर मारी हो, किसी मुस्लिम को मूछ रखने पर मारी हो।
कभी नहीं किया इन्होंने, हाँ नहीं किया इन्होंने, लेकिन इन्होंने हमेशा ही एस सी एस टी वर्ग ओबीसी के साथ ऐसा किया है।
नहीं सर ऐसा कोई
पानी पीने से रोके, ये मुस्लिम को रोके हैं? कभी नहीं रोके हैं, लेकिन इन्होंने एस सी एस टी वर्ग ओबीसी को रोका था इन्होंने। तो हमें ये चीज समझनी पड़ेगी कि ये सिर्फ एक चादर चढ़ाए थे, वो चादर हट गया। ये 22 प्रतिज्ञा जो है ना, उस चादर को खींच के नीचे गिरा दिया, सच्चाई दिख गई सबको कि अरे असली दुश्मन तो ये बुद्ध को और Buddha के मार्ग को समझते थे, ये तो झूठ मूठ का बीच में पर्दा खड़ा कर दिए थे। ऊपर लगता था ऐसा कि पर्दा जो है मुस्लिम का पर्दा है, वो मुस्लिम दुश्मन है।
टीवी पे सर इतना ड्रामा हुआ कि एक ब्राह्मण बैठ के रोने लगा सर <laughs> टीवी पर सर।
हम्म हम्म एक नरक पहुंचा दिया।
जी सर। एक नरक पहुंचा दिया जी सर।
हाँ, और धमकी दे रहे हैं, ये कर देंगे वो कर देंगे।
यही है सर इनका।
तो ये इनकी सच्चाई है, यही इनकी सच्चाई है। ठीक है, इन द क्यू.
सर एक केस एक, एक जी सर ये जैसे Buddha के जो ये मुद्राएं हैं या Buddha की जो मुद्राएं हैं और जो Buddha के अष्टांगिक मार्ग है सर, इनमें कुछ कनेक्शन है या हम स्टडी करें तो सर?
Okay. हम्म। मूर्ति कला पे मेरी ना अभी पेंडिंग है, मूर्ति कला पे मतलब स्ट्रीम मैंने नहीं किया है। और बुद्ध के जो मुद्राएं हैं वो क्या-क्या संदेश देती हैं, मूर्ति कला से कैसे टीचिंग दी जाती थी, कौन-कौन सी टीचिंग दी गई है, उस पर अभी मैंने स्ट्रीम नहीं की है।
जी। जी।
जब ये स्ट्रीम करूंगा तो आपको और भी बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी।
जी okay sir, okay thank you sir.
हाँ ठीक है, ठीक है, इन द क्यू.
Thank you sir time देने के लिए।
ओके.